Hey guys, welcome to SUCCESS DILIP. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में ऑफलाइन फॉर्म फिल करके आपको हम बताने जा रहे हैं जो कि निकाली गई है बीरबल साहनी पूरा विज्ञान संस्थान से। वेरियस पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है, जैसे कि एलडीसी और एमटीएस के पद पर। गाइस इसे ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों एलिजिबल हैं। अदरवाइज मैंने डिटेल्स वाली वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, आप सबने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर देख लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में फुल फॉर्म फिल कैसे आपको करना है, मैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको बताने जा रहा हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा गवर्नमेंट जॉब को पल पल की अपडेट पाने के लिए। तो गाइस ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप इसे चेक कर लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ही अटैच है आपका फॉर्म, देख सकते हैं जो कि परफॉर्मा ऑफलाइन फॉर्म का। आप इसे प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा, कम से कम दो कॉपी निकाल लीजिएगा, एक कॉपी ही निकालिएगा, ज़्यादा पैसा नहीं लगेगा और उसका जेरोक्स करवा लीजिएगा। पहले जेरोक्स में फिल कीजिएगा, फाइनली हो जाएगा तो आप आराम से ओरिजिनल में फिल कर दीजिएगा। चलिए यहाँ पे सबसे पहले एक नंबर में पोस्ट अप्लाइड फॉर, सबसे पहले फिल करना है आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। दो पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई है, एक, एक आपका है लोअर डिवीजन क्लर्क यानी कि एलडीसी की पद पर है, दूसरा है एमटीएस के पद पर। आप जिसके लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं आप ये फिल कर देना है। कहाँ कौन सी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल अप्लाई करने की, इसकी डिटेल्स वाली वीडियो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ। एडवर्टाइजमेंट नंबर ऑलरेडी शो कर जाएगा। यहाँ पे नेम आपको फिल करनी है, नेम ऑफ एप्लीकेंट इन जो है कैपिटल लेटर में फिल कीजिएगा और जो भी फिल कीजिएगा टेंथ के मार्कशीट बेसिस पे फिल कीजिएगा। यहाँ पे अपना फादर्स नेम फिल करना है, नीचे मदर्स नेम फिल करना है, डीओबी के स्थान पर अपना जो है डीओबी फिल कर लीजिएगा जो कि टेंथ के मार्कशीट में वहाँ पे दर्ज होगा। एज आपको फिल कर देना है, यानी कि अभी आपकी एज कितनी हो रही है, आपकी ईयर क्या है अभी आप देख लीजिएगा, जैसे कि बाईस साल है, मंथ आपका कितना है, छः मंथ है, दस दिन हुआ है, तो इस तरह करके आपको फिल पूरा कर लीजिएगा। कैटेगरी यहाँ पे चूज करनी है, जैसे कि आप S T, S C, O B C, general, E W S जो भी हैं आप यहाँ से चूज कर लीजिएगा और यहाँ पे एक टिक लगा दीजिएगा। ध्यान रहे दोनों करना है। एप्लीकेशन फ्री बैंक डेट, ये आपका अमाउंट जो डिमांड ड्राफ्ट आप बनाएंगे, जो पोस्टल ऑर्डर आपको बनाना पड़ेगा, आपको पता है ढाई सौ रुपये का आपको यहाँ पे दो सौ शायद पचहत्तर रुपये का, एक बार देख लेता हूँ मैं, नहीं नहीं ढाई सौ रुपये का ही है, जो कि बनाना है जनरल और ओबीसी वालों कैंडिडेट को और ओनली मेल कैंडिडेट के। S T, S C, P S या फिर वुमेन कैंडिडेट फॉर्म फिल कर रहे हैं तो कोई भी आपको चार्ज नहीं लगेगा। गाइस इतना आपको ध्यान रखना है। जनरल ओबीसी वालों को डिमांड ड्राफ्ट बनाना है, बन जाएगा आराम से, डिमांड ड्राफ्ट बन जाएगा। आप बैंक से या फिर पोस्टल ऑर्डर भी बनवा सकते हो और इसमें लिख दीजिएगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे डेट होगा, अमाउंट कितने का बनाया और जो डिमांड ड्राफ्ट बनाएगा उसका नंबर आपको यहाँ पर दे देना है। नीचे आना है मैरिटियल स्टेट, यानी कि मैरिटियल स्टेट आप हैं, अनमेरिड हैं, मैरिड हैं, विडो पर्सन है, जो भी हैं आप यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। कंप्लीट पोस्टल एड्रेस, यानी कि पोस्ट आप कहाँ करवाना चाहते हैं ये पोस्टल एड्रेस दे दीजिएगा आपका जो भी है। नेक्स्ट यहाँ पे कम्युनिकेशन आपका एड्रेस क्या है वो दे दीजिएगा, नीचे पिन कोड दे दीजिएगा।
और कंप्लीट परमानेंट एड्रेस, परमानेंट यानी आपका टोटली घर का जो एड्रेस है वो फिल कर दीजिएगा। अगर दोनों सेम है तो यहाँ पे एक जगह पूरा फिल करके एक जगह डू कर दीजिएगा। आप फिल कर सकते हैं तो फिल कर देना है, कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। नीचे यहाँ पे पिन कोड दे देना है, contact number with STD code, यानी कि अगर आपका टेलीफोन नंबर है तो ही यहाँ पे फिल कीजिएगा ये अब वाली सेक्शन पे। अगर आपका मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे फिल कीजिएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट गड़बड़ी करते हैं, फ़ोन नंबर के जगह टेलीफोन नंबर के जगह फ़ोन नंबर मोबाइल नंबर डाल देते हैं, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करनी है। ईमेल आईडी, ये दोनों कंपलसरी है। मोबाइल नंबर ईमेल आईडी आपका होने होना ही चाहिए और कंपलसरी यानी कि टोटल वर्किंग करना चाहिए, ये नहीं कि ईमेल आईडी आपके पास है उसका पासवर्ड ही याद ना हो। तो इस तरह का मोबाइल या फिर ईमेल आईडी फिल ना करें, बेटर हो दोनों आपका पासवर्ड एक्टिव हो क्रिएटिव हो वही फिल करें। नीचे ऐसा फिल करने के बाद आपको आना है, आप क्वालिफिकेशन की डिटेल्स आपको पहले फिल करनी पड़ेगी। जैसे के लिए आप एलडीसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको जाना ज़रूरी है, ट्वेल्थ प्लस ट्वेल्थ क्लास से आपको आना ही चाहिए, ट्वेल्थ प्लस जो है पास आउट होना चाहिए। ये आपने कहाँ से पास किया है ये आप देख दीजिएगा, देख सकते डिग्री एकेडमिक प्रोफेशनल, यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास लिखिएगा, इंटरमीडिएट लिख दीजिएगा जो भी है। यूनिवर्सिटी बोर्ड आपका कौन सा बोर्ड था, जैसे कि मैं झारखंड हूँ तो जैक बोर्ड मेरा था, आप बिहार है, C B I है, नन ऑफ the जो भी बोर्ड है आप यहाँ पे फिल कर देना। ईयर यानी कब आपने पास किया था, डिवीजन कौन से डिवीजन से पास किया था, परसेंटेज मार्क्स ग्रेड आपके कितने थे, टोटल परसेंटेज आपके इसमें दे दीजिएगा कितना था, ग्रेड ग्रेड दीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे सब्जेक्ट, इस पर कौन कौन से सब्जेक्ट थे वो आपको फिल कर देनी है। अगर आप टेंथ बेसिस पे सिंपली एमटीएस का फॉर्म फिल कर रहे हैं तो टेंथ का यहाँ पे ऐड करना है। अगर आप आईटीआई किए हुए हैं उसके बेसिस पे फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आईटीआई की आपको यहाँ पे देना है गाइस। नेक्स्ट आपका आ जाना है detail of experience and employment. यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस की आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, जैसे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, कहाँ कौन सी कंपनी में आप एक्सपीरियंस किए हैं, पोस्ट हेल्ड यानी कौन सी पोस्ट पर आप थे, फ्रॉम कब से और टू यानी कि कब तक, जैसे कि एक से दो मंथ आप कितना थे, फॉर्म कब से कब तक आपने किया, पे स्केल आपकी कितनी वहाँ पे मिलते थी, नेचर ऑफ ड्यूटी यानी कि आपकी ड्यूटी वहाँ पर क्या थी, ये आपको फिल करना है। आपके पास और भी जैसे एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर दे सकते हैं, थोड़ा सा स्पेस दे दीजिएगा तो आराम से यहाँ पे छोटे छोटे अक्षरों में फिल कर दीजिएगा। एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर भी आप शो कर सकते हैं, आपके पास एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर भी फिल कर दीजिएगा, कोई भी इन्फॉर्मेशन आप दे सकते हैं। डिटेल ऑफ इंक्लूड अटैच यानी कि कोई भी चीज़ अटैच कर रहे हैं, जैसे आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्या चीज़ अटैच कर रहे हैं, इसके आपको यहाँ पे नेम आपको दे देना क्या, जैसे आधार कार्ड हो गया, टोटल क्वालिफिकेशंस की सर्टिफिकेट आपको अटैच करनी है, और आपका जो भी एस टी एस सी की कास्ट सेट पे जिसका फ़ी नहीं लग रहा है उसको यहाँ पर देना है। आप O B C O B C का फ़ायदा उठा सकते हैं तो ओ बी सी का कास्ट सर्टिफिकेट ओ बी सी दे दीजिएगा, बना हुआ है तो। नेक्स्ट यहाँ पे डिक्लेरेशन आना है, डिक्लेरेशन में अपना यहाँ पे नेम आपको फिल करनी है, डेट, जो भी डेट, अभी डेट आप फिल नहीं कीजिएगा, डेट और प्लेस आप उस वक्त फिल कीजिएगा जब इस फॉर्म को आप पोस्ट कर रहे हैं। जब पोस्ट कीजिएगा उसी समय अपना डेट फिल कर देना है और प्लेस फिल कर दीजिएगा। यहाँ पे अपना नाम और सिग्नेचर दोनों लिखना है, याद रहे नाम और सिग्नेचर ऐसी बात नहीं सिर्फ सिग्नेचर आपको नहीं कर देना है, ऊपर में सिर्फ नाम लिखना है और नीचे आपका जो भी सिग्नेचर है उस तरह का सिग्नेचर आपको कर देना है। तो बस फॉर्म फिल करने का यही जनरल इन्फॉर्मेशन है, कोई हार्ड बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नहीं मांगा गया आपसे। होपफुली इतना तो सभी फिल कर सकते हैं। फिल करने के बाद आपको पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, यानी कि चिपका देना है। अब जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं और आपका जो फॉर्म है उसको स्कैन करना है, फॉर्म फिल और आपका जो जेरोक्स कीजिएगा डॉक्यूमेंट्स का उसको अटैच कर दिया, यानी सेल्फ अटेस्टेड सिग्नेचर कर दीजिएगा, उसको स्कैन करना है और इस ईमेल आईडी को पीडीएफ बना के आपको सेंड करना है। पीडीएफ बनाकर सेंड कर दीजिएगा। नेक्स्ट ऑप्शन आपका क्या है, उसको पोस्ट ऑफिस के जरिए यहाँ पे आप देख सकते हैं इस एड्रेस पे आपको पोस्ट ऑफिस स्पीड पोस्ट के ज़रिए आपको भेजना है। तेईस अक्टूबर से पहले भेजना है, आपको ध्यान होना चाहिए। और डिमांड ड्राफ्ट भी बनाइएगा तो इसी एड्रेस पे बनाइएगा, जो कि हो जाएगा गाइस। और इन्वेलप लीजिएगा, कम से कम दो इन्वेलप लीजिएगा, एक में आपका केवल फॉर्म रहना चाहिए और एक में आपके जितने सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। दो इन्वेलप हो गया और तीसरा इन्वेलप होगा, तीसरा में दोनों को ऐड कर देना है, ऊपर में एड्रेस लिख देना है और उसको यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा और आराम से इसको सेंड कर दीजिएगा। मैं जनरली इन्फॉर्मेशन आप फुल ये जनरल है, आपको पता ही होगा। और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, कोई भी डाउट हो, कमेंट कीजिए, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। अपॉर्चुनिटी जो अपॉर्चुनिटीज़ अच्छे है गाइस, बढ़िया है, कंपनी अच्छी है और टोटली ये गवर्नमेंट के अंडर में आती है, तो आप कर सकते हो और देख सकते हैं। जब आपकी सिलेक्शन होगी तो लखनऊ में होगी, कोई भी आपका यहाँ पर एग्जाम्स नहीं हो रहा, बिल्कुल आपका स्किल टेस्ट लिया जैसा, जैसे कि आप एलडीसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी टाइपिंग टेस्ट होगी, और जैसे कि आप एमटीएस के अप्लाई अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें भी आपकी टेस्ट टेस्ट वगैरह होगी, नॉर्मल है, उसमें भी टाइपिंग टेस्ट कुछ वैसा कंप्यूटर नॉलेज के जरिए आपको देखा जाएगा और फाइनली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो एग्जाम्स नहीं है, बिल्कुल आप कर रहे हो, एलिजिबल हो तो ज़रूर अप्लाई करें। होपफुली गाइस वीडियो आपको पसंद आई होगी, लाइक करें इसे, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के। फिलहाल मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।